May I help you? May I help you में आपका स्वागत है। दोस्तों, हेयर फॉल, गंजापन आजकल बहुत कॉमनली देखा गया है। कई तरह के प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, ऑयलिंग करते हैं, सीरम्स यूज़ करते हैं, कंडीशनर यूज़ करते हैं, फिर भी वही का वही हेयर फॉल ना ठीक होता है ना ही आपका गंजापन। लेकिन हेयर फॉल पूरी तरह से cure हो सकता है, हाँ, और Baldness भी पूरी तरह से cure हो सकता है। कैसे, आइए जानते हैं हमारे famous hair transplant surgeon doctor Vinay Chouksey से। Let's welcome him. Hello doctor, how are you?
Hi Datya, I am fine.
Sir, आजकल जिसे देखो उसे हेयर फॉल, गंजापन, इसी की शिकायत है, जिसे देखो उसे, मतलब कॉमन हो गया आजकल। तो सर, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि क्या हेयर फॉल पूरी तरह से cure हो सकता है? गंजापन क्या पूरी तरह से रिवर्स हो सकता है?
गंजापन जो होता है उसकी शुरुआत जो है बाल झड़ने से होती है और वैसे बाल झड़ना काफ़ी हद तक natural भी है क्योंकि अ, बालों की एक साइकिल होती है कि एक समय के बाद बाल झड़ना है फिर नए बाल उसके में आना, ये natural चीज़ है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि अ, कुछ लोगों में जो जेनेटिकली प्रोग्राम्ड है या जिनको आनुवंशिक ये शिकायत रहती है, वो बाल जो अ, झड़ता है वो बढ़ते जाता है और एक स्टेज के बाद वो गंजेपन तक पहुँच जाता है। इसकी हर स्टेज में जो है बाल झड़ने से लेकर के जब गंजापन परमानेंटली हो जाता है, इसको रोका जा सकता है और इसका इलाज भी है।
तो सर, क्या गंजापन सच में पूरी तरह से क्योरेबल है?
हाँ, काफ़ी हद तक के हम उसको रोक सकते हैं। शुरुआत से लेकर के एक स्टेज जब गंजापन हो जाता है तब भी हम काफ़ी हेल्प कर सकते हैं क्लाइंट्स को, तो उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं है।
सर, लेकिन ये भी देखा जाता है कि बहुत ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस भी होता है लोगों में, मतलब बहुत कॉमन है आजकल, तो लाइफस्टाइल ही ऐसी है। क्या मेंटल स्ट्रेस की वजह से भी गंजापन होता है?
स्ट्रेस देखा जाए तो एक प्रकार की महामारी हो चुकी है। बड़े-बड़े शहरों में हर कोई अपने आप को पूरी तरह से झोंक दे रहा है और दिन रात काम करते हुए अपना खाना पीना, लाइफस्टाइल किसी चीज़ का भी हम लोग परवाह नहीं करते और दिन रात हम लोग पैसा कमाने में और काम करके अपने लेवल्स को बढ़ाने में लगे हुए हैं। इसका इफ़ेक्ट ये होता है कि आपका न्यूट्रिशन लेवल बॉडी में जो है वो दिन ब दिन जो है अफेक्ट होता है। प्लस स्ट्रेस में कंटिन्यूस रहने के कारण क्या होता है कि जो हमारा एक स्ट्रेस हार्मोन होता है बॉडी में, उसकी लेवल्स काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और ये हार्मोन का लेवल जो है वो एक पर्टिकुलर हार्मोन को भी ट्रिगर करता है या बढ़ाता है, जो हमारे बालों को डायरेक्ट अफेक्ट करता है, जिससे बालों का न्यूट्रिशन जो है सर्कुलेशन कम हो जाता है और उससे भी बालों का जो झड़ना और गंजापन ये बढ़ सकता है।
ओके, तो फिर मतलब हमें जितना हो सकता है स्ट्रेस लेवल्स को कम रखना चाहिए ऐसे।
स्ट्रेस लेवल्स को कम रखने का ये है कि पहले तो हमको समझ होना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं और किस हद तक हम किसी चीज़ में घुस चुके हैं और हमको कितना अफेक्ट कर रहा है। अधिकतर लोगों को समस्या ये होती है कि आठ दस साल अपने आप को पूरी तरह से वो किसी चीज़ में लगा देते हैं और दस साल के बाद उनको जब जैसे शरीर में इफेक्ट दिखने लगता है तब उनको समझता है कि हम कुछ हद से ज़्यादा स्ट्रेस में हम लोग काम कर रहे हैं। तो इसका अवेयरनेस जैसे बढ़ेगा तो वो ऑटोमेटिकली हम उसको कम कर सकते हैं।
सर, ये तो बात हो गई मेंटल स्ट्रेस की कि यानी जितना कम करो उतना आपका हेयर फॉल और ये गंजापन कम होगा। लेकिन सर, आजकल बहुत सारी कंपनीज जो है दावा करती है कि ये ऑयल लगाने से आपका हेयर फॉल कम हो जाएगा, आपका गंजापन ठीक हो जाएगा। सर, क्या सच में ऑयलिंग करने से गंजापन कम हो सकता है, ये बाल झड़ना कम हो सकता है क्या? कोई रिलेशन है दोनों के बीच में?
देखा जाए तो ऑयलिंग ये एक आज की चीज़ नहीं है, ये कई सदियों से और ना जाने कितने हज़ारों सालों से या 500 साल के आसपास ये चीज़ चली आ रही है और हमारी पूरी भारतीय जो सभ्यता है इसमें ये चीज़ रच बस गई है कि हर कोई जो है वो सवेरे उठेगा, नहाने के बाद औरतें भी ऑयल करती है और आदमी लोग भी रेगुलर ऑयल करते हैं। जितना शहरों में आते हुए थोड़ा सा वो उनका कंडीशनर और बाकी चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। इतना ज़रूर है कि केयर जिस चीज़ की आप करते हो उसको हेल्प करता है वो चीज़। तो ऑयल लगाना एक प्रकार से हम लोग उसको समझते हैं कि कंडीशनर का इफेक्ट करता है। तो एक तो बालों को थोड़ा सा सही ढंग से डिसिप्लिन रखता है ताकि आपके बाल ज़्यादा उलझे ना रहे, आपका बालों का रख रखाव ठीक रहता है। सेकेंडली ये होता है कि जब आप ऑयल लगाते हो तो थोड़ा सा बालों को जो एनर्जी मिलती है, जो उसका मसाज होता है उस एरिया का, तो सर्कुलेशन इंप्रूव होने से बालों को न्यूट्रिशन भी मिलता है। तो ये दो इफेक्ट तो डेफिनेटली है। तो ऑयल लगाने से नुकसान नहीं है, बशर्ते कि कुछ लोगों को ऑयल से, से मुंबई का वातावरण ले लीजिए या जितने समुद्री किनारे की जगह है वहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, तो उसमें ऑयलिंग कुछ लोगों को सूट नहीं करता है, उनको डैंड्रफ का प्रॉब्लम बढ़ जाता है उससे, तो वो लोगों को थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। बाकी अधिकतर लोगों को वो फ़ायदा ही करता है एज अ कंडीशनर। बहुत सी कंपनियाँ ऑयल को इस तरह से बेचती है कि ऑयल आप लगा लेंगे तो आपका गंजापन दूर हो जाएगा या बाल बहुत ज़्यादा आपके घने हो जाएंगे, तो ये पूरी तरह से सही नहीं है। बालों का जो मैंने जैसे बताया आपको कि वो एज अ कंडीशनर हेल्प करता है और जो हेयर्स को मसाज करता है, न्यूट्रिशन बढ़ाता है, वो इफेक्ट डेफिनेटली है। लेकिन अगर कोई सोचता है कि हम ये तेल लगा लेंगे और उससे हमारे बाल वापस घने हो जाएंगे, तो वो एक प्रकार की गलत समझ है जिसको हमको सही करना ज़रूरी है।
सब बहुत बार ये भी देखा गया है कि गंजापन जो है, मतलब सुनते हैं ऐसा कि अनुवांशिक है, हेरिडिटरी में आता है। सर, तो कौन से ऐसे लोग हैं जिनको सबसे ज़्यादा ये गंजेपन की प्रॉब्लम आती है? क्या ये अनुवांशिक होता है?
देखिए, हमारे पूरी प्रैक्टिस में अधिकतर लोग जो हम लोग treatment देते हैं वो वो लोग होते हैं जिनके फैमिली में ये गंजापन चला आ रहा है। जैसे आपके फादर के साइड से आपके दादाजी को गंजापन था, तो उन लोगों को एक पर्टिकुलर एज के बाद पच्चीस तीस के आसपास गंजापन बहुत फास्ट तरीके से अफेक्ट करने लग जाता है और उन लोगों को तुरंत भी केयर करना पड़ता है। तो ये जेनेटिकली जो गंजापन होता है वो अधिकतर लोगों को पाया जाता है। तो अनुवांशिक जो गंजापन है वो इन लोगों में देखा जाता है। तो वो उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि केवल आपके फादर के साइड से ही आपको वो जीन्स इनहेरिट आप कर रहे हो, हो सकता है आपकी मदर के साइड से भी आपको जीन्स आ सकते हैं, आपके जैसे किसी के मामा जी है, नाना जी, उनके साइड से भी ये चीज़ आ सकती है।
तो ऐसा भी हो सकता है कि एक फैमिली में तीन भाइयों के बाल एकदम बढ़िया है और एक ही अकेला इंसान अफेक्ट हो रहा है। तो जेनेटिक हो गया 90 परसेंट आपको अधिकतर जो समस्या होती है वो जेनेटिक होता है। उसके अलावा आपको जैसे चेंज ऑफ लोकेशन होता है, जो पीने का पानी है वो बदल जाता है। जैसे काफ़ी लोग आजकल माइग्रेट करते हैं, जॉब्स चेंज होता है, कोई फॉरेन कंट्रीज़ में जाता है, तो वहाँ पे जो पानी चेंज होता है उससे बहुत फास्ट उनको गंजापन आता है। जैसे हम लोग देखते हैं कि सऊदी अरेबिया है, यूएई है, इवन अमेरिका बहुत से लोग चले जाते हैं, यूके जाते हैं, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, वहाँ पे चेंज ऑफ ड्रिंकिंग वाटर होता है, तो उससे भी उनको गंजापन बहुत फास्ट आता है, जो कि उनको अनुवांशिक नहीं था, जेनेटिकली उन लोगों को प्रोग्राम नहीं थे कि hair loss होगा, तो उन लोगों में देखा जाता है। इसके अलावा किसी को कोई पर्टिकुलर इलनेस होती है तो उसमें गंजापन हो सकता है, वो पर्टिकुलर इलनेस के कारण। ये सब मेजर कारण है।
Okay, thank you so much doctor, आपने एक बहुत वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन हमारे व्यूवर्स के साथ शेयर की है and thank you for your time. Thank you so much once again.
Thank you, thank you Dharti.
Thank you. तो ये थे Dr. Vinay Chouksey, जिन्होंने आज हमें बताया कि हेयर फॉल और गंजापन पूरी तरह से cure हो सकता है सही diet न्यूट्रिशन लेने पर। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी कोई भी health रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो आप हमें help at the rate Careworldtv dot com पर मेल कीजिए। ऐसे ही बहुत सारे इन्फॉर्मेशन के साथ मैं धरती आपसे फिर से मिलूंगी Careworldtv पे। तब तक अपना ख्याल रखिए, सेहतमंद रहिए, क्योंकि सेहत है तो सब कुछ है।
Like, share, subscribe for more such informative videos.